वर्टिगो बॉडी में क्यों हो रहा है देखिए एक चीज ध्यान से सुनिए ईउमन बॉडी का डिजाइन कैसा आपको समझाने की कोशिश कर यूमन बॉडी का डिजाइन ऐसा है कि इसके उपर प्रेशर लो जितना इसके अपर प्रेशर डालोगे न और उस प्रेशर को बना के रखोंगे उतना ये टॉलेरंट हो जाता है उतना ये एक वन जाता है तो आप अपनी लाइफ में न आराम ढूंद रहे हैं आ सब सबके सब अवाराम ढून रहे हैं शरीर से काम विलकुल भी नहीं करना इससे शरीर बीमार हो गया है क्योंकि आप इसके डिजाइन के खिलाफ में काम कर रहे हैं तो बॉड़ी के उपर ना एक तरीकी का प्रेशर ज़रूरी है चाहे वो एको सिस्टमिक अट्मोसफर का करना उसके बाद वो शांत रह सके एक एक्जामपल देता हूं आपको समझ में आएगा आपको याद है अगर जिन लोगों को अपने दादा जी याद है जो अच्छी आभी 40-50 के हैं उनके दादा जी याद है उनको तो उनकी सिचुएशन उनको बहुत काम करना पड़ता थ थी उनके अंदर बड़े अराम से बात करते थे खाने में बहुत जो जरूरी जो उस मौसम में है जो खेती में हुआ पैदा जितनी काबले तो उसके साब से मिलता था आज आप कुछ भी खा रहे हैं आज आज आप जो आपको जो खाने को मिल रहा है 50 साल पहले नहीं मिलता साल लों को बहुत कम मगर उनकी लाइफ में वह सब जहले की ख्रमता उनकी थी कपासिटी ज्यादा थी इंसाइटी नहीं होता था शांत होते लोग अच्छे शांत होते थे बुड़ापे में लोग शांत हो जाते थे अच्छे साओं मगर हमने वह पार्टी हटा दिया तो ग तो क्या होता है बॉडी का सबसे पहला पार्ट दो अगर हम देखें मेल और फीमेल मेल के अंदर ना एनर्जी जेनरेशन का पार्ट सेंसिटिव होता है यानि ग्लुकोज मेटाबोलिजम सेंसिटिव होता है इसलिए मेल जल्दी डाइबिटीज में आ जाता है जैसे जो तो दो चीज़ें आपके बॉडी में मेजरली बता रहा हूं एक केपेबिलिटी है वो क्या है पहला एनर्जी यानि ग्लुकोज मेटाबोलिजम का दूसरा प्रोटीन मेटाबोलिजम अब बॉडी ये काम कैसे करता है जब बॉडी को अगर ऐसा एक एक्जामपल दूँ अगर आजकल तो हमें जुरूत नहीं चाहते हैं वह भी एसकेलेटर चाहिए लिफ्ट चाहिए यह थोड़ी दूर भी जाना है तो टूविलर उठाके जाएंगे तो बॉडी पर हम कोई भी स्ट्रेस नहीं डालना चाहते हैं लेकिन अगर हमने इन्वारिमेंट से अपने आ ब्लैलेंस नहीं बनता है स्केलीटल कमफर्ट लोगों का बिलकूल कम होगा क्यूंकि हम गद्यदार चीजह सुफा और आराम और लेट के सारे काम करने करना तो हमारे मिलता हड्यों का मुस्टर का कंफर्ट मिलता कि हिं ठो इंहीं पैसकोन आप refuse जीं राइठ का कि आपे कान के अंदर एक फ्लूइड है वह आपके बॉडी का बैलेंस बनाता हूं वहाँ पर दिखाए देता है वह जब हिलेगा तो आपको डिजीनेस आएगी वर्टिगो होगा तो आपके स्ट्रक्चरल बैलेंस को स्थापित करना बहुत ज़रूरी है पहला इसको कहते हैं नले अगर आप जांगों अपने जांगों के इनर पार्ट को बैलेंस कर देते हैं जो की कमर की हड़ी के साथ में लगावा पार्ट है नले उसको बैलेंस करेंग हेल्थ बैलेंस काडियक मेटाबॉलिक रिदम आपका ठीक नहीं यानि लंग्स और हार्ट का जो कोडिनेशन होता है ना वहां पे गड़बड आ रही है अभी यूके में एक इस्पेरिमेंट किया गया उसमें बड़ी अमेजिंग सा रिजल्ट आया और वह इतना खतरनाक है वह रिजल्ट कहता है सतर परसेंट जो दस में से साथ लोगों का काडियो मेटाबॉलिक हेल्ट ठीक नहीं सेवेंटी परसेंट आप सोच सकते हो हर एक बंदे को जाक आगे चल के बीच में नीचे के तरफ जाएंगे तो एक छोटी से हड़ी निकली हुई है नीचे जहां पर विद्केज मिलते हैं उसको कौड़ी कहा जाता है और उसका बैलेंस नहीं बन पा रहा है यह उसका अलाइनमेंट गड़बड़ हो रही है उसकी अलाइनमेंट जैसे ही अगर अलाइन नहीं होती है जिसे धरन कहते थे लोकल भाशा में धरन कहते हैं यह सभी का नेवल जो अलाइन डिसलाइन है मैंने जो देखा मेरे experience में 70-80% लोगों का नेवल डिसलाइन है इसको चेक किया जा सकता है अच्छा यह तीन चीज़ बताएं मैं नाभी कौडी नले यह तीन मेजर अलाइन्मेंट है आपके बाड़ी को जो आपको almost कम से कम हर वीक में तो करना ही चाहिए आपकी गाड़ी अगर alignment खराब होता है तो अफ़ट से alignment कर 완성ने जाते हैं अगर फार्बट जगह में अपना alignment क्यों नहीं कर्णुक्य नहीं कर सकते हैं कि वह इससे क्या होगा कि ऐसी चीजे क्या यह की वो जैसे हड्डियों में प्रॉब्लम आ रही है जैसे कई लोगों को लेफ्ट साइड शोल्डर में पेन होता है या फिर वहां पे स्टिफनेस होती है एक पार्ट ऑफ दो बॉड़ी में होता है या भुटने दर्ध हो रहे हैं तो राइट नी तो पेन कर रहा लेफ्ट नी और तीसरा पार्ट बॉड़ी की टॉलरेटिंग कपासिटी फंक्शनल कपासिटी बढ़ाना यह बहुत जरूरी यह तीन चीज़ अगर आप तरहेंगे देखेंगे आपकी 98% प्रॉब्लम चली जाएगए तो वर्टिगों क्यों हो रहा है और मतलब जैसे अभी किसी ना बत अगारेंं ज alligator होती है ना है अग नकलिक लगालो क्या एक है एलाज तो नहीं हुगो चाल यह प्लब करते हैं तो वह कोई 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 त्रीटमेंट नहीं हुआ आपके बॉड़ी का हां बहुत जरूरी एक किया जा सकता है बड़ कितना अपको सूट करेंगा कितना रिलीफ देगा या कितना वह क्योंकि कोई भी आननेसेसरी चीज़ आपके बॉड़ी में जब लगाएंगे तो स्ट्रीड थेरपी दी जाएगे आपके इम्मुनिटी को क्राश कर दिया जाएगा किया नहीं जाएगा मगर हो जाएगी फिर एक प्राब्लम फिर दूसरी प्राब्लम तीसरी प्राब्लम की जड़ी लगना बंद ही नहीं होना इसको कहीं तो रोपना पड़ेगा आपको और वह आपका शेरीर रोख सकता है आपकी बॉड़ी रोख सकती है और कोई नहीं रोख सकता है उस पे आपको काम करना ही चाह के पनस्ट कर दोँ में प्रॉक्री